हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? Current affairs today का आज 100 एपिसोड आप लोगों के बीच लेके आया हूं, जिसमें आज का जो टॉपिक हम लोग देखने वाले हैं वह है भूगोल एवं आपदा प्रबंधन से जोशीमठ में भू अवतलन। ठीक है, तो जोशीमठ में जो भू अवतलन हो रहा है यानी भूमि का जो धसाव हो रहा है, ठीक है, जिसके लिए आप देखे होंगे कि अभी चर्चा में था कुछ दिन एक महीना पहले क्या था कि घर में दरारें आ रही है, रोडें धंस रही है, इसके पीछे क्या कारण है। ठीक है, तो इसमें जो प्रमुख बिंदु है वह क्या है और यह जो चर्चा का विषय है तो इसमें प्रमुख बिंदु और जो भू अवतलन है या भू धंसाव है, ठीक है, उसके पीछे का क्या कारण है, क्या रीजन है, जिसे उसके बाद देखते हैं कि मृदा संहनन क्या है, ठीक है, और जोशीमठ में धंसने का कारण और भारत में जो भूकंप प्र, प्रवण क्षेत्र है, ठीक है, वह किस प्रकार से है और कितने भागों में बटा गया है, कौन कौन से रीजन आता है भारत में, और भूकंपीय जोन जो फाइव है, ठीक है, भारत, तो वह किस प्रकार से यानी उनकी तीव्रता क्या होती है और संबंधित जो समिति है जो इस पक्ष में काम कर रही है वह उनका क्या राय है, उनका क्या विचार है और जोशीमठ का महत्व क्या है। ठीक है, यानी जोशीमठ का यानी सामरिक दृष्टि से, तीर्थ स्थल दृष्टि से क्या महत्व है हमारे भारत के लिए, और भूस्खलन जो है वह किस प्रकार प्रभावित कर सकता है जोशीमठ को, इन सभी मुद्दों को आज के इस वीडियो में देखने वाले हैं। दोस्तों ये जो है ना magzine दृष्टि, मतलब जो द विजन है, जो दृष्टि द current affairs जो प्रति मंथ अपने स्टूडेंट को देती है, तो क्या है कि यह कई सारे स्टूडेंट के पास नहीं पहुंच पाता है। और यह magzine यूपीएससी या स्टेट पीसीएस की अगर आप तैयारी करते हैं तो उसके एग्जाम व्यू से यह बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है, क्योंकि उसके कई सारे टॉपर हुए हैं जो हिंदी मीडियम के जो यूपीएससी या स्टेट पीसीएस में, उनका भी कहना है कि यह इनका रेगुलर पाठक रहा है और बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहा है। तो दोस्तों आपको क्या है कि आप देखेंगे कि इसमें जो टॉपिक आता है, ठीक है, वह किन किन क्षेत्रों से आता है। जैसे Current Affairs में कई सारी घटनाएं घटती है, जितनी भी घटना घटती है विभिन्न क्षेत्रों से घटती है, ठीक है, तो उन सभी क्षेत्रों से रिलेट करके इसमें जो समाहित रहता है सभी Current Affairs, जैसे संवैधानिक या प्रशासनिक घटनाक्रम से, आर्थिक घटनाक्रम से, अंतर्राष्ट्रीय संबंध से, विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी से, है ना, भूगोल, पर्यावरण एवं पारिस्थितिकी से, भूगोल एवं आपदा प्रबंधन, भारतीय समाज एवं सामाजिक न्याय, इतिहास, कला एवं संस्कृति और आंतरिक सुरक्षा, इन सभी में जो मतलब Current Affairs से रिलेटेड जो कोई भी घटनाएं होती है वो जैसे कि इस magzine में देखेंगे कि 25 दिसंबर से 24 जनवरी तक 2023 तक कवरेज किया गया है। ठीक है, तो एक महीने के अंदर में जो भी घटनाएं घटित होती है उन सभी को इसमें समाहित किया जाता है। अगर आप प्रति मंथ इसका क्या करते हैं, पाठन करते हैं, यानी इसको रेगुलर आप पढ़ते हैं, तो आपको Current Affairs से रिलेटेड जितनी भी प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगा और आप अच्छे से किसी भी एग्जाम को के लिए प्रिपेयर कर सकते हैं, ठीक है, तैयारी कर सकते हैं। तो इसके लिए क्या है कि आपको रेगुलर पढ़ना पड़ेगा current affairs. तो उसके लिए कई सारे स्रोत है, जैसे youtube पे भी कई सारे स्रोत है, चैनल, न्यूज़ चैनल है, ठीक है, जैसे कि न्यूज़पेपर हो गया, उसी में एक स्रोत हम आप तक की एक youtube चैनल के माध्यम से आप तक पहुंचाने की कोशिश कर रहे हैं। ये जो magzine है इसका वीडियो आप तक अपलोड करते हैं। अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और इसका रेगुलर पाठ, पाठन, पाठक बने, ठीक है। तो क्या है कि आप तक नहीं पहुंच पाता है ये, तो हम पहुंचाने के लिए क्या करते हैं कि इसमें जो लिखा हुआ है वो अपनी आवाज़ से आप तक पहुंचाने की कोशिश करते हैं। अगर इसका पीडीएफ लेना चाहते हैं तो इसी चैनल पे आप अबाउट में जाएंगे तो वहाँ टेलीग्राम का लिंक दिया गया है, वहाँ आप ज्वाइन कर सकते हैं और इसका पीडीएफ ले सकते हैं। तो देखते हैं कि चर्चा में क्यों है। तो उत्तराखंड के जोशीमठ में कई सड़कों एवं सैकड़ों घरों में दरारें दिखाई देने के लगभग एक हफ्ते बाद हाल ही अधिकारियों ने इसे भूस्खलन और धंसावग्रस्त क्षेत्र घोषित किया है, ठीक है। तो इनमें जितने भी टॉपिक है उस टॉपिक को समझने से पहले इससे जो संभावित प्रश्न है इसको देख लेंगे तो टॉपिक को समझना आसानी हो जाएगा। तो संभावित प्रश्न क्या कह सकता है कि भू अवतलन के बारे में समझाते हुए हाल ही में जोशीमठ में हुए भू अवतलन के विभिन्न कारणों के बारे में विस्तार से चर्चा कीजिए, ठीक है। तो देखते हैं कि प्रमुख बिंदु इसमें क्या है। तो यह घोषणा केंद्र सरकार के वरिष्ठ अधिकारियों, उत्तराखंड राज्य के अधिकारियों और राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन प्राधिकरण यानी एनडीएमए, भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण जीएसआई और राष्ट्रीय जल विज्ञान संस्था एनआईएच सहित एजेंसियों के शीर्ष अधिकारियों के बीच एक उच्च स्तरीय बैठक के बाद हुई। और उत्तराखंड के जोशीमठ में जो सड़कों एवं सैकड़ों, सैकड़ों घरों में जो दरारें दिखाई दे रही है उस क्षेत्र को क्या है कि भूस्खलन या धसावग्रस्त क्षेत्र घोषित किया है। उस इन सब एजेंसियों ने मिलकर के सब राय से अपने इस क्षेत्र को घोषित किया है, ठीक है, धसावग्रस्त क्षेत्र। उसके पीछे क्या कारण है तो देखते हैं कि भू अवतलन या भू धसाव क्या है सबसे पहले, ठीक है। तो कि National Ocean and Atmospheric Administration के अनुसार भू अवतलन यानी भूमिगत सामग्री संचलन के कारण धरातल का धंसना है, ठीक है। क्या होता है कि धरातल धंसने लगते हैं। यह कई कारणों से हो सकता है, मानव निर्मित या प्राकृतिक जैसे, यानी मानव निर्मित भी हो सकता है या प्राकृतिक भी हो सकता है, यानी किसका भूमि का धंसना। तो जैसे कि खनन गतिविधियों यानी मानव निर्मित में क्या हो सकता है, तो खनन गतिविधियों के साथ साथ जल, तेल या प्राकृतिक संसाधनों का दोहन करना, इससे क्या होता है कि भूमि का धसान होता है, क्योंकि आप कोई चीज, किसी चीज के नीचे से आप निकाल देंगे कोई चीज तो ऊपर का क्या है नीचे धंसेगा ही, ठीक है। तो इसी तरह क्या है कि आप कई सारे मतलब डैम बनाने के लिए या पाइपलाइन बिछाने के लिए, जल निकालने के लिए कई सारे मतलब नीचे से क्या है खोद रहे हैं, ठीक है, मिट्टी को, तो ऊपर का मिट्टी तो धंसेगा ही, यही कारण हो रहा है। तो भूकंप, मृदा अपरदन और मृदा संहनन भी भू अवतलन के कुछ प्रसिद्ध कारण हैं। क्या है? मृदा, भूकंप, मृदा अपरदन और मृदा संहनन जो है ये सब क्या है कि भू अवतलन के कुछ प्रसिद्ध कारण है। इन सब कारणों से क्या होता है, भूमि का धसान होता है, जिसमें क्या है भूकंप, मृदा अपरदन और मृदा संहनन। तो आप भूकंप के बारे में जानते ही होंगे, भू अपरदन के बारे में भी जानते होंगे, मिट्टी का कटाव है ना, मृदा संहनन के बारे में नहीं जानते हैं तो इसके बारे में हम यहाँ देखेंगे, ठीक है। उससे पहले क्या है कि यूएसए आधारित एजेंसियों की वेबसाइट में यह भी उल्लेख किया गया है कि यह घटना पूरे राज्य या प्रांत जैसे बहुत बड़े क्षेत्र या यार्ड के एक कोने जैसे बहुत छोटे क्षेत्र में हो सकती है। और यह यानी किसके द्वारा, यूएस आधारित जो एक एजेंसी है वेबसाइट, उसमें यह उल्लेख किया गया है कि यह जो हो सकता है यह भू यानी भू अवतलन यह पूरे राज्य में भी हो सकता है या किसी प्रांत में हो सकता है या किसी बड़े क्षेत्र में या कोई यार्ड हो सकता है, ठीक है, उन सब क्षेत्रों में भूमि का धसान हो सकता है। तो उसके बाद देखें कि मृदा संहनन क्या है, तो क्योंकि इसके वजह से भी भूमि का धसान हो रहा है। तो मृदा संहनन मृदा कणों के बीच रिक्त स्थान को कम करके मृदा को सघन करने के लिए यांत्रिक संकुचित प्रयास को लागू करने की प्रथा है, ठीक है। संहनन तब होता है जब कणों को उनके बीच की जगह को कम करने के लिए एक साथ दबाया जाता है। उसके बाद क्या है कि अत्यधिक सघन मृदा में बहुत कम स्थान होते हैं, जिसके परिणाम स्वरूप उच्च इकाई भार वाली मृदा का विकास होता है। इष्टतम नमी सामग्री में अधिकतम घनत्व प्राप्त किया जाता है। इन सिटू यानी प्राकृतिक अवस्था में या रासायनिक रूप से संशोधित मृदा की वहन क्षमता और कठोरता को बढ़ाने के लिए मृदा संहनन की आवश्यकता है। देखते हैं कि जोशीमठ के धंसने के कारण क्या हो सकते हैं। वो तो हम देखे थे ऊपर में क्या कि भूमि की अवतलन जो होता है वह किन किन कारणों से हो सकता है, क्या होता, क्यों होता है। लेकिन जोशीमठ को में जो धसान हो रहा है, ठीक है, तो उनके पीछे क्या कारण है? तो अनियोजित विकास, भूकंप प्रवण क्षेत्र, चरम मौसमी घटनाओं से संबंधित क्षेत्र, शहरी बसावट, भूवैज्ञानिक व्यवस्था तथा प्रमुख विवर्तनिक दरारों से निकटता, ठीक है, तो ये सब क्या है, कारण है जोशीमठ के धंसने का। जिसमें देखते हैं अनियोजित विकास में क्या है कि जोशीमठ भू अवतलन का सटीक कारण अभी भी अज्ञात है, लेकिन विशेषज्ञों का अनुमान है कि यह घटना अनियोजित निर्माण, अधिक आबादी, जल के प्राकृतिक प्रवाह में बाधा और पनबिजली गतिविधियों के कारण हो सकती है।
अगला पॉइंट है कि भूकंप प्रवण क्षेत्र, यह शहर भारत की भूकंपीय क्षेत्रीकरण योजना में उच्चतम जोखिम को दर्शाते हुए जोन भी में भी है। यह दो थ्रस्ट, मेन सेंट्रल थ्रस्ट और वैकृत थ्रस्ट के बीच स्थित है और इस प्रकार एक भूकंपीय रूप से सक्रिय भूभाग पर स्थित है। अगला देखते हैं कि चरम मौसमी घटनाओं से संबंधित क्षेत्र, जैसे कि जोशीमठ चरम मौसमी घटनाओं के प्रति संवेदनशील है। जलवायु वैज्ञानिक रूप से जोशीमठ एक क्षेत्र, एक ऐसे क्षेत्र में स्थित है जो अक्सर उच्च तीव्रता एवं संकेंद्रित वर्षा प्राप्त करता है। उसके बाद देखते हैं कि शहरी बसावट, ठीक है, तो शहरी बसावट के पीछे क्या है कि विशेषज्ञों के अनुसार जोशीमठ शहर एक प्राचीन भूस्खलन सामग्री अर्थात यह रेत एवं पत्थर के जमाव पर टिका है, यानी भूस्खलन सामग्री पर बसा हुआ है, न कि चट्टान पर। इसलिए इसकी जो भार वहन क्षमता अधिक नहीं है, इसलिए यह भूगर्भीय संरचना की दृष्टि से लगातार बढ़ते बुनियादी ढांचे और आबादी के लिए बेहद संवेदनशील है। अगला है कि इसके अलावा एक उचित जल निकासी व्यवस्था की कमी ने भी इस क्षेत्र के धंसाव के में योगदान दिया है। और जो है कि उचित जल निकासी यानी जल को ले जाने के लिए, वापस ले आने के लिए, यानी जल को है ना एक जगह से दूसरे जल तक पहुंचाने के लिए ये सबसे बड़ा कारण हो सकता है। इसके लिए क्या है कि नीचे खोद करके पाइप को बिछाया जा रहा है, ठीक है। तो स्थानीय निवासियों ने इस घटना के लिए एनटीपीसी के Tapovan Vishnugad hydro power project को भी जिम्मेदार ठहराया है और वहां के जो निवासी है वह एनटीपीसी को भी जिम्मेदार ठहराया है, क्योंकि सुरंग में एक जलभृत से जल रिसाव के कारण जोशीमठ में जल का स्रोत सूख गए थे, ठीक है। उसके बाद है कि भूवैज्ञानिक व्यवस्था, तो उपरोक्त संभावित कारणों के अलावा रिपोर्टों में बताया है कि जोशीमठ में अवतलन एक भौगोलिक भ्रंश, इसे चट्टान के दो खंडों के बीच फ्रैक्चर या जोन ऑफ फ्रैक्चर के रूप में परिभाषित किया गया है, के पुनर्सक्रियन से शुरू हो सकता है। भौगोलिक भ्रंश जहां भारतीय प्लेट का हिमालय के साथ साथ यूरेशियन प्लेट के नीचे धंसाव हो रहा है, और भारतीय प्लेट जो नीचे धंस ही रहा है, लेकिन क्या है कि यूरेशियन प्लेट के नीचे धंसाव हो रहा है। उसके बाद है कि अगला कि प्रमुख विवर्तनिकी दरारों से निकटता, यह धौली गंगा एवं अलकनंदा नदियों के साथ साथ कर्मनासा और धकनाला जैसी धाराओं से आबद्ध आबद्ध पहाड़ी के मध्य ढलानों में अवस्थित है। उसके बाद देखते हैं कि भारत में भूकंप प्रवण क्षेत्र, ठीक है, तो कौन-कौन सी है? तो तकनीकी रूप से सक्रिय वलित हिमालय पर्वत की उपस्थिति के कारण भारत भूकंप प्रभावित देशों में से एक है। अतीत में आए भूकंप तथा विवर्तनिकी झटकों के आधार पर भारत को चार भूकंपीय क्षेत्रों यानी दूसरा, तीसरा, चौथा और पांचवा में विभाजित किया गया है। पहले भूकंप क्षेत्रों को भूकंप की गंभीरता के संबंध में पांच क्षेत्रों में विभाजित किया गया था, लेकिन भारतीय मानक ब्यूरो बीआईएस ने पहले दो क्षेत्रों के को एक साथ मिलाकर देश को चार भूकंपीय क्षेत्रों में विभाजित किया है। ठीक है, जिसमें देखते हैं कि भूकंपीय जोन फाइव जो है वह किस प्रकार से है। तो यह क्षेत्र फॉल्ट प्रणाली की उपस्थिति के कारण भूकंपीय रूप से सर्वाधिक सक्रिय होता है। भूकंपीय जोन फाइव यानी भूकंप के लिए सबसे अधिक संवेदनशील क्षेत्र है, जहां ऐतिहासिक रूप से देश में भूकंप के कुछ सबसे तीव्र झटके देखे गए हैं। इन क्षेत्रों में सात दशमलव जीरो से अधिक तीव्रता वाले भूकंप देखे गए हैं और यह जोन यानी नाइन की तुलना में अधिक तीव्र होते हैं। उसके बाद है कि संबंधित समिति जो है वह किस प्रकार से काम कर रहा है इस क्षेत्र में। तो दशकों पहले इस क्षेत्र में भूमि धंसाव के मद्देनजर उत्तर प्रदेश सरकार यानी उत्तराखंड तब उत्तर प्रदेश का ही मतलब का एक हिस्सा था, ठीक है, तो ने इसके कारणों का अध्ययन करने के लिए एम सी मिश्रा के नेतृत्व में एक समिति का गठन किया था। वर्ष 1976 में प्रकाशित इस रिपोर्ट में इस क्षेत्र में अनियोजित विकास और प्राकृतिक भेदता की पहचान के प्रति आगाह किया था। उसके बाद देखते हैं कि जोशीमठ का महत्व क्या है, ठीक है, भारत के लिए जोशीमठ का महत्व किस प्रकार से है। तो सामरिक महत्व की दृष्टि से हम देखेंगे तो वर्ष उन्नीस सौ बासठ, ठीक है, सामरिक मतलब समझते हैं कि रक्षा सुरक्षा, ठीक है, तो वर्ष उन्नीस सौ बासठ के भारत चीन युद्ध के बाद जोशीमठ एक सामरिक महत्व के स्थान के रूप में उभरा। यह भारत चीन सीमा के साथ आसपास गांवों से संबंध है और इसी के पास बाराहोटी भी है जो सीमा पर एक विवादित क्षेत्र है। उसके बाद है कि तीर्थ स्थल में क्या है कि यह शहर तीर्थ यात्रा के प्रसिद्ध स्थलों का प्रवेश द्वार भी है, जैसे हिंदुओं के लिए बद्रीनाथ और सिखों के लिए हे, मतलब हेमकुंड साहिबा, ठीक है, साहिब, औली का अंतर्राष्ट्रीय स्की मतलब स्कीइंग स्थल और फूलों की घाटी यूनेस्को विश्व विरासत स्थल है। तो ये सब तीर्थ स्थल में यह महत्वपूर्ण है जोशीमठ। उसके बाद है कि भूस्खलन, ठीक है, तो देखते हैं कि भूस्खलन के को चट्टान यानी मलबे के द्रव्यमान की गति के रूप में परिभाषित किया गया है। भूस्खलन सामरिक नुकसान का एक प्रकार है जो गुरुत्वाकर्षण के प्रत्यक्ष प्रभाव के तहत मृदा एवं चट्टान के किसी भी ढलान संचलन को दर्शाता है। उसके बाद है कि अगला पॉइंट है कि भूस्खलन शब्द में ढलान संचलन के पांच तरीकों को शामिल किया जाता है। गिरना, अस्थिर होकर लुढ़कना, फिसलना, फैलना और प्रवाहित होना। अगला है कि इन्हें आगे भूगर्भिक सामग्री यानी तलशीला, मलबा या भूतल के प्रकार के आधार उप विभाजित किया गया है। अगला है कि मलबे का प्रवाह, तो इससे आमतौर पर कीचड़ प्रवाह या कीचड़ का फिसलना के रूप में जाना जाता है और चट्टानों का गिरना सामान्य भूस्खलन प्रकारों का उदाहरण है। तो दोस्तों इस तरह से ये टॉपिक कंप्लीट हुआ। कैसा लगा हमें कमेंट करके जरूर बताएं और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें जिससे उसे भी फायदा हो सके। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में। जय हिंद।